Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बताऊंगी 6 to 7 year girl के लिए saree se lehenga बनाएंगे। तो उसके लिए ये हमने साड़ी नेट के लिए, ये हमारी ओल्ड साड़ी है तो इससे बनाएंगे। और ये साटन का फैब्रिक लिया है 1 मीटर लाइनिंग के लिए, कॉटन का कपड़ा लिया है, इससे हम नीचे बॉर्डर पे लगाएंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं एक पेपर पे आपको बता देती हूँ। तो इस तरह की हमारी साड़ी होती है, जैसे लंबाई, तो इसकी लंबाई हमारी 5.5 मीटर लंबी ये साड़ी होती है और इसकी चौड़ाई 1 मीटर और 5-6 इंच के लगभग होती है, 46-7 इंच। तो और इस तरह 5.5 मीटर हमारी लंबी होती है साड़ी। तो सबसे पहले मुझे आधा मीटर इसमें से मैंने टॉप के लिए डिज़ाइन के लिए कपड़ा निकाल लिया था साड़ी का, तो आधा मीटर ये हमने इसमें से कट कर लिया है। तो 5 मीटर का हमारा घेर बचेगा। तो 5 मीटर लंबी ये साड़ी बची है। तो इसको हम पहले लंबाई में इस तरह से फोल्ड करेंगे साड़ी को, ऐसे हम 3-4 बार इसको फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। और फिर जो साड़ी की चौड़ाई है यहाँ से हम अपनी लहंगे की लंबाई लेंगे, जो हमारी लंबाई है वो लेंगे। बेल्ट की लंबाई कम करने के बाद हम अपने लहंगे की लंबाई लेंगे और एक लाइन खींच लेंगे और इस तरह से हम साड़ी को कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे लहंगे की कटिंग हो जाएगी साड़ी पर। तो मैं आपको साड़ी पर भी बताऊंगी, पहले मैंने आपको पेपर पर बता दिया जिससे समझ में आ जाए इसलिए। तो और यहाँ पर हमारे गैदर्स पड़ जाएंगे और नीचे हमारा बॉर्डर आ जाएगा साड़ी में इस तरह से। तो चलिए साड़ी पर बताती हूँ। अब मैंने साड़ी को लंबाई में 3-4 बार फोल्ड कर लिया है। तो अब साड़ी का अर्ज है, जो चौड़ाई है, तो उसमें हम लेंगे साड़ी अपने लहंगे की लंबाई। तो लहंगे की लंबाई है 31 इंच, 31 इंच। तो इसमें से 1 इंच हम बेल्ट की लंबाई कम कर देंगे तो 30 इंच बचेगी और आधा इंच हम इसमें ऐड करेंगे सिलाई के लिए, तो 30.5 इंच हम लंबाई लेंगे लहंगे की। तो जो साड़ी की चौड़ाई है इसमें हम लंबाई लेंगे, तो हम लंबाई का निशान लगा लेंगे इस तरह से। साड़ी को हमने लंबाई में 3-4 बार फोल्ड कर लिया है जिससे हमें काटने में आसानी रहेगी कटिंग करने में। तो अब हम इसको एक लाइन खींच लेंगे जो निशान लगाए हैं और यहाँ से हम इसको कट कर देंगे। तो ये देखिए, ये साड़ी का नीचे बॉर्डर रहेगा। इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है अपनी लंबाई के अकॉर्डिंग। और अब हमने लिया है ये लाइनिंग लगाएंगे नीचे इसके नेट के नीचे। ये साटन का कपड़ा लिया है 1 मीटर, तो इसको हमने एक बार फोल्ड कर लिया है। और अब मैं इसकी लंबाई लूँगी। तो इसकी लंबाई मैं 1 इंच छोटी रखूँगी, जो हमने नेट की कटिंग की है तो उससे हम इसको 1 इंच छोटा रखेंगे।
तो इसकी लंबाई टोटल 31 इंच है हमारे लहंगे की, तो 1 इंच बेल्ट की लंबाई कम कर देंगे और 1 इंच में जो इसके नीचे नेट के नीचे रखेंगे तो उसकी लंबाई कम कर देंगे और आधा इंच हम इसमें जोड़ेंगे सिलाई के लिए, इधर उधर जाएगा तो 29.5 इंच इसकी लंबाई हम लेंगे। जो हमारा नेट का कपड़ा है उसकी लंबाई हमने 30.5 इंच ली है और इसकी लंबाई हम 29.5 इंच लेंगे। इसको हम 1-1.5 इंच उससे छोटा रखेंगे इसलिए। तो अभी इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। और अब ये हमारा घेर इसमें 1 मीटर में थोड़ा सा कम आएगा, तो इसलिए मैंने ये नीचे से हमारा ये कपड़ा बचा है तो इसको भी हम इसी में इसके बराबर कट कर लेंगे, इसकी लंबाई के बराबर, और इसमें यहाँ पर साइड में जोड़ देंगे इसको लंबाई जो हमारी घेर की चौड़ाई रहेगी उसमें हम इसको जोड़ देंगे। तो थोड़ा हमारा घेर इसका लाइनिंग का ज़्यादा हो जाएगा और ये कपड़ा भी हमारा काम आ जाएगा। तो इस तरह हमने ये जॉइंट कर लिया है इसमें। अब हम इसको बराबर फोल्ड करेंगे एक बार, अपनी चौड़ाई में हमने इसको एक बार फोल्ड किया है और यहाँ से हम इसको कट कर देंगे बराबर फोल्ड करके। तो ये हमारे दो पार्ट हो जाएंगे, एक फ्रंट का और एक बैक का। तो अब इन दोनों को मैं यहाँ से जॉइंट कर लूँगी लंबाई में और नीचे बॉर्डर पर हम लगाएंगे ये बुकरम बैक की तरफ। तो ये इस तरह हमने इसको जॉइंट कर लिया है और नीचे बॉर्डर पे हमने लगाई है बुकरम ये। तो अब हम इस पे लगाएंगे कपड़े की पट्टी इसके ऊपर से। तो ये मैंने कॉटन के कपड़े की पट्टी कट कर ली है। तो इसकी चौड़ाई हमने बुकरम की चौड़ाई से ज़्यादा रखी है क्योंकि ये भी सिलाई में जाएगा, इसलिए इससे हमने 1.5 इंच चौड़ी रखी है इसको। तो इसको हम सीधी तरफ से सिलेंगे। बुकरम को हमने उल्टी तरफ लगाया है कपड़े पर और इसको हम सीधी तरफ रखेंगे कपड़े की और यहाँ नीचे से इस पर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह हमने इस पर सिलाई लगा दी है, कपड़ा जोड़ लिया है इस पर ये पट्टी का। अब इसको हम इस तरह बुकरम के ऊपर पलट कर और यहाँ से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगा के जॉइंट कर देंगे इसको। तो ये देखिए बॉर्डर हमारा लग चुका है इस पर।
तो इस तरह से ये नीचे तो हमारा बॉर्डर लग गया और ऊपर की तरफ हमने एक लंबी सिलाई लगा ली है। यहाँ पे हम गैदर्स डालेंगे इसमें। तो इसके लिए पहले मैं बेल्ट की कटिंग कर लेती हूँ। तो ये मैंने बेल्ट को फोल्ड कर लिया एक बार और इसकी चौड़ाई हमने 3 इंच रखी है क्योंकि बेल्ट हम 1 इंच चौड़ी रखेंगे तो इसलिए। तो इसको मैंने एक बार लंबाई में डबल फोल्ड कर लिया है। तो हमारी कमर है 24 इंच, तो उसका हाफ लिया है मैंने 12 इंच और टोटल लूजिंग 4 इंच है, तो मैंने डबल है इसलिए मैंने 2 इंच फोल्डिंग वो लूजिंग के लिए लिया है और 1 इंच लिया है सिलाई के लिए। तो ये हो गया 15 इंच हमने चौड़ी कट की है पट्टी की लंबाई। तो इसी के बराबर अभी मैं इसमें गैदर्स डालूंगी कमर पर। तो ये हमने अपने बेल्ट के नाप के बराबर इसमें गैदर्स डाल लिए। अब मैं इसमें भी डालूंगी। ये हमारा साड़ी का कपड़ा है जो नेट का, तो इसमें भी डालूंगी मैं। इसमें हमने ऊपर लंबी सिलाई का टाका लगा लिया है पूरी सिलाई साड़ी पर, और ये नीचे हमारा बॉर्डर रहेगा लहंगे में और यहाँ पे हम गैदर्स डालेंगे। तो लंबी सिलाई हमने लगा ली है, तो अभी इसका भी एक धागा खींच के हम इसमें भी गैदर्स डालेंगे। तो इसमें भी हमने अपने बेल्ट के नाप के बराबर गैदर्स डाल लिए। तो अब मैं पहले लाइनिंग का फैब्रिक रखूँगी इस तरह से। अब इसके ऊपर जो हम अपने नेट का रखेंगे इस तरह से, और दोनों को कमर पर हम बराबर से रख के और ज्वाइंट कर देंगे कमर से। यहाँ पर ऊपर हम इन दोनों को बराबर से रख के सिलाई लगा के ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये हमने दोनों को ज्वाइंट कर लिया है, लाइनिंग को और नेट को। तो अभी हम इसकी साइड की भी सिलाई लगा देंगे। तो पहले मैं इसकी सिलाई लगाऊंगी पूरी नीचे तक साइड की, और फिर मैं ये इसकी भी लगा दूंगी। दोनों की अलग अलग लगानी है हमें। तो इसको हमने इस तरह से ज्वाइंट कर लिया है। अब हम इस पर बेल्ट लगाएंगे। तो ये बेल्ट है हमारी, तो इसको मैं इस पर ज्वाइंट कर लूँगी। तो अब इसको हमें एक बार फोल्ड करेंगे, एक बार थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड करेंगे आधा इंच, और फिर इसको इस तरह फोल्ड कर देंगे और यहाँ से सिलाई लगा लेंगे इस पर। तो ये देखिए अभी मैंने इसको जॉइंट कर लिया, इतना सा हमने खुला रखा है। यहाँ से हम इलास्टिक डालेंगे इसमें।
तो ये हमने ली है इलास्टिक। तो हमारी कमर की गोलाई है 24 इंच और हमने जो 4 इंच लूजिंग के लिए रखा था वो मैं इसमें से कम कर दूंगी। तो मैंने 24 इंच लिए और 1 इंच की लगभग हम सिल देंगे तो थोड़ा कम और हो जाएगा। हमने ये इलास्टिक डाल दी। तो इस तरह से हमारा ये lehenga तैयार हो गया। आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.